किसी कोन या एंगल को मेजर करने के लिए अब तक आपने डिग्री माप का प्रयोग किया होगा तो डिग्री माप में आपको पता है कि अगर ये केंदर C है सेंटर C है और मैं आपको कहूँ कि आप इस पॉइंट A से इस सेंटर के अबाउट 30 डिग्री घूम जाओ तो आप यहां पे कहीं पे आओगे अगर मैं आपको कहूँ कि 90 डिग्री घूम जाओ तो आपको पता होगा शायद कि आपको यहां पे आना है इसको हम राइट अंगल भी बोलते हैं अगर मैं 180 डिग्री कहूँ तो शायद आप यहां पे कहीं पे आओगे और अगर 360 बोलू तो आप एक पूरा चक्कर खतम करके वापस यहां पर आ जाओगे बड़ सवाल यह है कि इस पूरे चक्कर को हम 360 डिग्री ही क्यों बोलते हैं हम इसको 100 डिग्री क्यों नहीं बोलते यह 1000 डिग्री क्यों नहीं बोलते हमारे पूरवजों से हमें पता है कि धर्ती सूरज की जब परिक्रमा करती है तो 365 दिन लगाती है वापस अपनी जगह पे आने में बढ़ हमारे पूरवजों को ये 365 दिनों का आकड़ा मालूम नहीं था तो जब वो देखते थे आसमान में सूरज को तो उनको लगभग लगता था कि 360 दिन लगते हैं सूरज को अपनी जगह पे आसमान में वापस आने में अगर वो आज यहाँ पे है तो आज से 360 दिन बाद वो वापस आसमान में बिलकुल इसी जगह पे होगा यहाँ से उन्होंने ये नमबर निकाला 360 360 दिन में सूरज एक परिक्रमा पूरा कर रहा है इसलिए हम 360 डिगरी का आज तक प्रयोग करते हैं लेकिन इस नमबर का एक सरकल से कोई खास रिष्टा नहीं है इस वीडियो में हम एक नए माप के बारे में सिखेंगे जिसे हम कहेंगे रेडियन माप और इस माप का सरकल से बहुत खास रिष्टा होने वाला है उसी सेंटर को ले लेते हैं और उसी प्रारंबिक बुझा यानि इनिशल सैट को ले लेते हैं यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है इसको मान लो हम आर के बराबर ले लेते हैं अगर मैं आपसे अब उस circle में गुमने को कहूँ बट r distance चलने को कहूँ जो कि इसके radius के बराबर है एक radius के बराबर है तो यहाँ पे अब जो angle बन रहा है इस angle को हम कहते हैं एक radian अगर मैं आपको यहाँ से 2 r distance चलने को कहूँ यानि कि r से 2 गुना distance तो आप पहले एक r चले और फिर एक और r चले इस circle में ही चलना है तो अब जो यह angle बन रहा है इसको हम कहेंगे 2 radian यह हो जाएगा हमारा 2 radian तो इस तरीके से हम एक नए map एक नए iqai को परिभाशित करते हैं radian चलो यहाँ पर मैं आपसे एक सवाल पूझता हूँ मान लो कि मैं आपसे कहूँ कि एक पूरा चक्कर घूम जाओ यानि कि एक circle में एक पूरा चकर घूम के वापस यहाँ पर आ जाओ तो क्या आप बता सकते हो कि हम कितने radian चले इस वीडियो को यहाँ पर पॉस करो और सोचो आपको पता है कि एक circle में एक पूरा चकर लगाने का जो distance होता है वो होता है 2 pi r यानि radius के 2 pi गुना distance हम चलते हैं तो क्योंकि यह distance 2 pi r है तो यह angle जो होगा यह जो कौन होगा इसको हम बोलेंगे 2 pi radian जब हम 1 r के बराबर चले तो angle था 1 radian जब हम 2 r के बराबर चले तो angle होगा 2 radian उसी तरीके से जब हम पूरा circle यानि 2 pi r चलेंगे तो angle हो जाएगा 2 pi radian तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो 2 pi radian है वो हमारी 360 degree के बराबर है बट ये जो radian है इसकी खास बात ये है कि इसका एक circle से बहुत गहरा रिष्टा है चाहे आप इस ग्रह पे हो धर्ती पे हो या चाहे आप मंगल पे हो एक radian वैसे का वैसा ही रहेगा क्योंकि एक circle तो वैसे का वैसा ही है और हम देखेंगे कि trigonometric functions यानि trigon में थी ये फलनों का भी circle से बहुत खास रिष्टा है तो इसलिए ये जो radian वाली इकाई है ये trigonometric functions में बहुत अच्छे से बैठती है तो इसलिए हम आपकी जिन्दगी में ये नहीं इकाई लेके आई है सिर्फ आपको परिशान करने के लिए नहीं कि degree तो था ही तो क्यूं radian भी सीखना है इसके बहुत फायदे है अब इस वीडियो को खतम करने से पहले हम एक आखरी बात कर लेते हैं negative angles यानि रिनात्म कोनों की अगर मैं आपको यहां से 30 degree जाने को कह रहा था तो आप इधर जा रहे थे बट अगर मैं आपको minus 30 degree जाने को कहूँ तो आप किधर जाओगे minus 30 degree के लिए आप दक्षिन वर्त दिशा यानि clockwise direction में इस तरीके से जाओगे तो जब हम एक clockwise direction में move करते हैं तो हम उन angles को negative बोलते हैं और जब हम एक anti-clockwise direction में घूमते हैं तो हम उन angles को positive बोलते हैं clockwise का मतलब घड़ी की दिशा में घड़ी भी ऐसे ही जाती है और anti-clockwise मतलब घड़ी की दिशा से विपरीत इसी तरीके से radian में भी ये बात लागू है अगर मैं आपको एक radian चलने को कहूँ प्लस एक radian तो आप इस दिशा में एक radius के बराबर चलोगे और इसको हम एक radian कहेंगे और अगर मैं आपको minus 1 radian चलने को कहूँ तो आप clockwise चलोगे एक radius के बराबर फिट से और अब हम इस angle को minus 1 radian कहेंगे